ये जो आदिवासी राष्टी एकता परिसद है और जो धर्णा दे रहे हैं इसका क्या मूल उपदेश है इसके बारे में कुछ अपना विचार दे सबसे पहले आपको धनेवाद से आज हम लोग राष्टी आदिवासी एकता परिसद के द्वारा ये धर्णा परदर्शन हम लोग किये हुए हैं और इस धर्णा का मुखे उदेश है कि आज देश भर में देश में आदिवासियों पर हो रहे अन्य अत्यचार के बिरोध में आ स्थी आदिवासी एकता परिसद के द्वारा किया गया है आज उसका हम लोग धर्णा परदर्शन कर रहे हैं कि पूरे देश में अलग-अलग तरीके से आदिवासियों को विस्थापन करने के लिए सड्यांत्र किया जा रहा है और ये जो बिस्थापन हमारे लिए गंभीर चिंता का विशई है और किवाल ये जारखन में ही नहीं पूरे भारत देश के हर राजी में हर जगा अलग-अलग तरीके से विकास के नाम पर जंगली पस्सू जिसको बाग हाथी भालू के नाम पर वो कोरिडोर के माध्यम से निर्मान कर रहे हैं और हम लोग को बिस्थापन करने का सड्यान्त चल रहा है इसलिए हम लोग इसके विरोध में धर्ना परदर्शन ये हुए है दूसरी बड़ी समस्या है कि जो पांचवी अनुसूची छेतर में जो धारा 244 के अंतरगत जो आता है इस छेतर में हमारा आदिवासियों का अधिकार है और इसमें हम लोग को सोयम सत्ता का अधिकार है एहां जो अनुसूची छेतर है उसमें भारत सरकार का कोई भी कानून लागू नहीं हो सकता है और साथ ही इसमें ना ही कोई जमीन खरीच सकता है लेकिन आज भू मफ्याओं के दुवारा खनीज मफ्याओं के दुवारा आज संबैधानिक तरीके से आज हमारा जमीन को खरीच फरोस्त का काम चल रहा है जी ये कोरीडोर के बारे में कुछ आदिवासी भाईयो और यहां के मैनोर्टी आदमी है वो लोग के बारे में कुछ बताएंगे कोरीडोर जो है एक तरह का जो जंगली पस्सु को पालने के लिए सरक्षन करने के लिए है और एक कोरिडोर के माध्यम से हम लोगों को विस्थापित करने का सद्यन चल रहा है ए मतब पसु पच्छियों को सरच्छन कराने के बहाने आज लगभग नेशनल कोरिडोर भारत माला जो योजना है इस योजना के दुआरा हम लोग को विस्थापन करने का सध्यन चल रहा है और अभी ततकाल जनकारी मिला है कि यहां पर पालकोट कोरिडोर के नाम से है जहां पर एक सव एकानवे गाउं विस्थापित हो रहा है यह हम लोग के लिए चिंता का विसे है जो यह कोरीडोर है तो यह आम आज जनता क्या समझें इसके बारे में क्या समझें दिया जाए आम जनता से हम यही कहना चाहेंगे कि आम जनता को इसके बिशे में कोई जनकारी नहीं है और जनकारी नहीं होने के कारण यहां किसी प्रकार का धरना या तो अंदोलन नहीं हो रहा है और इसे क्या नुकसान है यह भी आम जनता नहीं समझ पा रहे हैं तो हम आम जनता को ये सलाह देना चाहेंगे कि वो अपने हां कधिकार के लिए आगे आवे और इसके लिए लड़ने का पर्यास करें। साथ ही जो भारत माला जो योजना है ए उतर से दच्छीन और पुरुप से पच्छीम ए जो रास्ता बनाने का जो सड्यांतर है इसके माध्याम से भी हमारा भारी मत्रा में विस्थापन होगा। तो आज इन्ही तरह का साथ में हत्या, बलतकार इन तरह का तमाम सरब चीज हमारे आदिवासियों के साथ अनेय त्यचार होता है फिलाल ही सिम्डेगा का हम बात करेंगे तो सिम्डेगा में गव हत्या के नाम पर गव मंस खाने के नाम पर हमारे जो इवक जो भाई थे उनका सिर मुडवाया गया और धार्मिक जैजैकार भी करवाया गया और इसका किसी भी परमान नहीं मिला और बाद में इसको पूलिस प्रसासन को सौंप दिया गया और पूलिस ने इसका जाच करते हुए उसको खतम किया गया लेकिन आज विसेस बात रहा कि इस तरह हम लोगों के साथ में जो अन्या अत्यचार है एक काफी चिंतिनिये का विसेई है इसलिए हम समाज के सभी भाई बहन से हम आगरा करना चाहेंगे आदिवासी समाज के जाती धर्म छोड़कर आज हम लोगों को एक साथ आने का जूरत है और आज हम लोगों को मौलिक अधिकार के लिए लड़ने का जूरत है आज जैसे कि सरक कुछ आज धीरे-धीरे खतम किया जा रहा है इस लोगडाउन के अंदर में हम लोगों को बिमारी के नाम पर इसको हम लोग को अंदर किया गया और लेकिन सरकार इसको आवसर मान कर इसको बेचने का काम किया गया आज रेल बीग चुका है एयरपोर्ट बीग चुका है तेरा एयरपोर्ट बीग चुका है और यहां कि लखनव एयरपोर्ट भी बीग चुका है और ऐसे में अगर सारा हमारा जो सरकारी समपती है उसको बेच देंगे तो फिर जितने भी आज मतलब नोक्री पेशा कर रहे ह हमारे पुलीस है फाउज है टीचर है इनको कहां से रुज बितन देंगे तो ये इस तरह का जो गंभीर समस्या है इसलिए हम सभी लोगों को जागने का जुरूरत है और खास कर हम लोग आज राश्टी आदिवासी एकता परिशद के बैनर तले आज हम लोग धरना परदर्श किये हुए है और आज यहां पर ही नहीं पूरे भारत के जितने भी तैसील है वो सभी तैसील में किया जा रहा है और आज यहां हम लोग गुमला जीला में यहां हम लोग गुमला बुलोग के सामने हम लोग धरना परदर्शन किये हुए हैं और इसके साथ में चैनपूर में जो साथ ही हैं उनलोग चेंगपूर में कर रहे हैं। धन्यवाद।